Hello my dear students students आज हम आपके इस ऑनलाइन क्लास में आपके हिंदी किताब से चैप्टर ट्वेल्व सर्कस का सिंह कविता के बारे में पढ़ने और समझने जा रहे हैं। यह कविता मैथिली शरण गुप्त जी के द्वारा लिखी गई है। कविता में सर्कस के जानवरों के विभिन्न कर्तव्यों का वर्णन करते हुए यह संदेश दिया गया है कि गुलामी व्यक्ति के मौलिक गुणों को समाप्त कर देती है। हम कविता को शुरू करते हैं। होकर कौतूहल के बस में गया एक दिन मैं सर्कस में। भय विस्मय के खेल अनोखे, देखे बहु व्यायाम अनोखे। एक बड़ा सा बंदर आया, उसने झटपट लैंप जलाया। झट कुर्सी पर पुस्तक खोली, अब तक, तब तक मैना यूँ बोली। होकर कौतूहल के बस में गया एक दिन मैं सर्कस में। भय विस्मय के खेल अनोखे, देखे बहु व्यायाम अनोखे। कबीर जी यहाँ पे कह रहे हैं कि एक दिन कबीर जी कोतवाल के बस में मतलब वे जिज्ञासा मतलब जानने की, सर्कस के बारे में जानने की इच्छा लेकर सर्कस गए और वहाँ उन्होंने भय विस्मय माने भय का बहुत आश्चर्य सर खेल अनोखे देखे। वहाँ पर बहुत सारे व्यायाम के तर, के भी अनोखे तरीके देखे। तभी एक बड़ा सा बंदर वहाँ आया, उसने झटपट से एक लैंप को जलाया, झट कुर्सी पर पुस्तक खोली और तभी मतलब आज तब तक मैना यूँ बोली, मैं तभी वहाँ आकर एक मैना बोली, हाजिर है हुजूर का घोड़ा, चौक उठाया उसने कोड़ा, आया तब तक एक बछेरा, चढ़ बंदर ने उसको फेरा, टट्टू ने भी किया सपाटा, फटकी फांदी चक्कर काटा, फिर बंदर कुर्सी पर बैठा, मुँह में मोम दबा कर ऐठा। हाजिर है हुजूर का घोड़ा। तभी मैना आकर बोलने लगी कि हाजिर है आप हुजूर, आपका घोड़ा हाजिर है। और फिर उसने चौक उठाया, मतलब उसने कोड़ा उठाया, आया तभी तब तक एक बछेरा, मतलब बछेरा मतलब गाय का एक बच्चा बछेरा वहाँ आ गया और चढ़ बंदर ने उसको फेरा, बंदर उसके ऊपर चढ़कर उसको फेरा। टट्टू ने भी किया सपाटा। टट्टू माने टट्टू वहाँ पर ही टट्टू नाम का एक जानवर था जो कि बछेरा को ही टट्टू कहा जाता है। टट्टू ने भी सट से सपाटा किया, फटकी फांदी चक्कर काटा और फिर बंदर कुर्सी पर बैठा, मुँह में मोम दबा कर ऐठा, मुँह में उसने मोम दबा कर ऐठ कर कुर्सी में बैठा। माचिस लेकर उसे जलाया और सीट पर उसे जमाया, ले उसकी अध जली सलाई, तोते ने आ तोप चलाई। एक मनुष्य अंत में आया, पकड़े हुए सिंह को लाया। मनुज सिंह की देख लड़ाई कि मैंने इस भांति बढ़ाई।
बंदर ने जो मोम को मुँह में रखा था, उसे उसने माचिस लेकर जलाया और सीट पर उसे जमाया। ले उसकी अजली सलाई। अजली सलाई मतलब आधी जली सलाई थी, तभी तोते ने आकर तोप चला दी। एक मनुष्य अंत में आया, एक मनुष्य अंत में आया, पकड़े हुए सिंह को लाया, एक पकड़े हुए मतलब वो जाल में बंद सिंह को लाया। मनुष्य सिंह की देख लड़ाई की मैंने इस भांति बढ़ाई और मनुष्य की और सिंह की लड़ाई देखकर उसने इस प्रकार बड़ाई की। नहीं साहसी जन डरता है, नर नाहर को वश करता है। मेरा एक मित्र तब बोला, भाई तू भी है बम भोला, यह सिंगी का जना हुआ है, किंतु सियार यह बना हुआ है, यह पिंजरे में बंद रहा है, नहीं कभी स्वच्छंद रहा है। छोटे से यह पकड़ा आया, मार मार कर गया सिखाया, अपने को भी भूल गया है, आती इस पर मुझे दया है। जब मनुष्य और सिंह की लड़ाई देखकर वहाँ उसकी बड़ाई की जाती है और कहता है कि नहीं साहसी जन डरता, मतलब नर नाहर को वश करता है। कहता है कि हमारे जो मन मनुष्य जो होता है वो बहुत साहसी होता है और किसी से नहीं डरता है, और नर माने मनुष्य ही होता है जो पशुओं पर वश करता है। तभी एक मित्र ने, लेखक के एक मित्र ने उसे बताया कि तू बहुत भोला है, ये जो सिंह है जिसके साथ इस मनुष्य का लड़ाई हो रहा है या उसे एक उसे उसने बस में किया है, या बच जना हुआ मतलब छोटा से जब बचपन पे ही उसे इस प्रकार से रख, से रखा गया है, उसे लाकर इस पिंजरे में बंद कर दिया गया है और उसे कोई स्वतंत्रता नहीं है, ठीक है, उसे पिंजरे में बंद करके उसे बस में किया गया है। और छोटे से यह पकड़ा या छोटे से ही इसे पकड़ा गया है, मार मार कर इसे सब कुछ सिखाया गया है और इसी कारण वह अपने को भी भूल चुका है और इसलिए मुझे इस ऐसे पशुओं पर दया आती है, उन्होंने कहा। तो बच्चों ये थे सर्कस का सिंह कविता। तो इसे आप लोग अपने घरों में पढ़िएगा एक बार फिर से, तो आपको समझ में आ ही जाएगा कि इस कविता के द्वारा व्यक्ति के गुलामी व्यक्ति के मौलिक गुणों को समाप्त कर देती है। मतलब इसमें देखिए इसका जीवन मूल्य भी जो है कि स्वतंत्रता व्यक्ति के मौलिक गुणों को कुंद कर देती है। स्वतंत्रता क्या होता है पता है? तो गुलामी। और गुलामी क्या होती है कि इंसान गुलामी के कारण अपने भी अंदर के जो उसके गुण होते हैं ना, वो से भी वो भूल जाता है। जैसे यहाँ देखो सिंह को पकड़ के रखा गया, जबकि शेर या सिंह जो भी हो जिसे पकड़ के रखा था वो कितना खतरनाक होता है, लेकिन उसे मार मार के इस प्रकार से ये किया गया है तो मनुष्य ने उसे वश में किया, जिसके कारण उसने अपने कि वो मनुष्य भी ताकतवर है ऐसा वो भूल चुका है, ठीक है, उसे याद नहीं है ये बात। तो ये जो गुलामी होती है ये इस प्रकार होती है कि इंसान गुलाम रहकर दूसरों के अधीन रहकर अपने सारे गुणों को भूल जाता है।
तो बच्चों, इस पाठ के जो शब्दों के अर्थ है उससे आप लोग आपकी हिंदी कॉपी में लिखिएगा और याद करिएगा। प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को भेज दूंगी और होमवर्क भी मैं आप लोगों को भेज दूंगी। Thank you students.